तब आप उसको गाली देते हैं कि ये हर्ताल, बंद, ये नेता लोग गलत काउं करते हैं। अब बंगाल के उत्तर प्रदेश के भुसन का जबाब देना। जब आप सियासत के लिए बलतकारी को निकाल करके जेल से निकालिएगा। तो आप किस मानसिक्ता से आप उमीद करते हैं कि बलतकार की घट्डा रुके। बेटी को भी आप बाइफरकेट कीजेगा डॉक्टर स बेटी को भी बाइफरकेट कीजेगा किसी चीज़े। सिबिया इंक्वारी हो गई। एरेस्ट हो गए। ममताब इनरजी खुद सरकों पर हैं। अकौन सी सुरक्चा की बात करते हैं केंडर। आप आम आदमी को सुरक्चा दे नहीं पाते हैं। और आम आदमी की गरीब की बेटी के साथ भलतकार होता है। तब ये देश में हर्तालास था क्यों नहीं करते हैं। डॉक्टर तो फोर करें तो कोई एक्ट नहीं। कोई कानून नहीं। डॉक्टर के कारण पब्लिक मर रही हो। कोई कारण नहीं। CBI inquiry हो गई, अब इसको क्या चाहिए। मानविय क्रित करते हैं ये डॉक्टर लोग। इनको गौड का दर्जा गलत तरीके से दुनिया ने दिये। ये इनसान है। आप कानून भी आप ही हैं, जब और लोग हर्ताल करते हैं, तब आप उसको गाली देते हैं कि ये हर्ताल, बंद, ये नेता लोग गलत काउं करते हैं। और बेटी को आप डॉक्टर से अजाद से जैसे मायबती जी और चंसेकर जी ने ट्वीट कर दिया। उसके अलावे कोई नेता अभी तक क्यों नहीं गए। बिहार में चार बलतकार हुए, उत्राखन में बलतकार हुए, नर्सेस के साथ, और बिहार में से बड़ा बीबस घटना तो नहीं घटी। जो माजी जी दलीट लीडर के अपने को अपने को बड़ा हमारे पड़िभार के तरह है जो विपक्स के नेता कहते हैं कि नितिशकुमार नितिशकुमार या कोई ममता बनर्दी क्या करें आप हमको ज़िए इड्मीस्टेशन दोषी हो जाया है सासन पर सासन दोसी हो जाओ उसमें सिधा मुकमंतरी को सब जगा आप गाली देते रहे तो आप घर में क्यों सुईव हैं मैं जानना चाहता हूँ सत्ता पक्स तो इसलिए ने गया कि उत्रा खंड में राजनिती बंगाल में राजनिती करनी है और केंदर को बेटी पर ही राजनिती करनी है तो केंदर उत्रा खंड का जबाब देना अभियार का जबाब देना बंगाल के उत्तर प्रदेश के भुसन का जबाब देना राम रहिम का जबाब देना असा राम का जबाब देना बाबाओं का जबाब देना ये राम रहीम पर भुसन का जवाब क्यों नहीं देते हैं ये लोग तो जब आप सियासत के लिए बलतकारी को निकाल करके जेल से निकालिएगा तो आप किस मानसिक्ता से आप उमीद करते हैं कि बलतकार की घट्ना रुके और निर्वया बलतकार के घट्ना के बाद 33% बलतकार इस देश में बढ़ी है 33% और बेटी को भी आप बाइफरकेट कीजेगा डॉक्टर से बेटी को भी बाइफरकेट कीजेगा किसी चीज़ से सीबिया इंक्वाइरी हो गई एरेस्ट हो गए ममताब इनर्जी खुद सरकों पर है बेटी के सबाल पर फिर राजनिती कैसा आप कौन सी सुरक्चा की बात करते हैं केंडर आप आम आद्वी को सुरक्चा दे नहीं पाते हैं और आम आद्वी की गरीब की बेटी के साथ बलतकार होता है तब ये देश में हर्तालास तक क्यों नहीं करते हैं ये क्यों नहीं बोलते हैं ये और भारत धी मौत हो गई ये भारत मौत के जिम्मधार कोन हों है डॉक्टर पर 302 का मुकंदमा नहीं लगना चाहिए ये लगातर तोर फोर कर रहे है मतलब डॉक्टर तोर फोर करें तो कोई एक्ट नहीं कोई कानून नहीं डॉक्टर के कारण पबलिक मर रही हो कोई कारण नहीं CBI inquiry हो गई अब इसको क्या चाहिए मैं सीधा जानता हूँ और मानविय क्रित करते हैं ये डॉक्टर लो इनको गौड का दर्जा गलत तरीके से दुनिया नहीं दिये ये इनसान है और इन्हें इनसानियत का पता नहीं है मेडिकल कॉंसिल अव रूल का पता नहीं है ये आप समझ लीजिए अब इलम फांसी हो हम केंडर से आगरा करेंगे कि S.P.D. ट्रायल कराके एक मेने के अंदर इन बेटियों के बलतकारी को फांसी दे दीजिए करेंगे और आगे इसके बाद अब कोई बलतकार नहीं होगा इसकी गारंटी के अंदर लेंगे डॉक्टर इसलिए अन्हुमन है और अपने इगो के कारण डॉक्टर आम लोगों की जान ले रहे है हम हर ब्यक्ति पर करा करेंगे नेता पर ख़ड़ा ने किये कि राम रहीम अब रजभूसन क्यों ने गए विपक्स के नेता कि संजय जादव ने बलतकार किया मारा मैं ये सबाल ख़ड़ा कर रहा हूँ क्यों नहीं गए अभी तक क्यों नहीं गए अभी तक क्यों नहीं गए मदवनी क्यों मोतिहारी नहीं गए क्यों मुझफर कुप में जिस तरीके से जो बच्ची के नावाली बच्ची के तादव मैं वहीं जा रहा हूँ, मैं वहीं पुछना चाहूँगा धलित नेताओं से बिहार में और विपक्ज से, कि अब ही तक आप वहां क्यों नहीं गए, उसकी मदद क्यों नहीं किये, सत्ता पक्च इसलिय ने गए, कि उन्हें राजनिती करनी थी मंगाल में, विपक्च इसलिय ने गए, कि उनके जात इन्भल हो गए, बलातकारी जात नहीं होता है, विपक्च महद है, वो बलातकारी होता है, वो इस जनम में नहीं हो सकता, बलातकारी मडर कोई भी होगा, उसे फांसी मिलनी चाहिए मर्मनी के बलतकार में कोई है मुत्यारी के बलतकार में कोई है बेटी जाती नहीं हो सकती कोई तलित जाद अब राजपूत भूम्यार नहीं होगा लेकिन जिस तरीके से डॉक्टर और नेता कभी राम रही मासाराम, ब्रजभूसन, बाबा कभी जात ऐसे नेताओं से जब तक या देश नहीं बचेगा ये जो नबसी खुनेता है एक टो ब्यार में ये ना धर्ना देंगे ना परदर्सन करेंगे ना ये कहीं जाएंगे पैसा के बदोलत ये फेश समकाएंगे सोसल मीडिया और टीबी पर पैसा दे दे करके बयान करवाते हैं सोब को सोब को पैसा दे दे इनको जाने से फुरसत रही है ये राज़निती करेंगे इसलिए इन लोगों से बचाएए शर ये जो सिंहरा कमपणी है इसको जिन्दा दीन मेहंग कर देने की इसके मालिक को जौरत है इसका मालिक लुटे रहा है बिहार से अरो करोरो लुटाया है डस कमपणी बना लिया है एक कमपणी बेंड होता है और इसके साथ यहां के सारे R.W.D. P.W.D. पूल निगम के सिग्रेटरी मिले हुए है सब ने लुटा है सिंहला कमपणी का मालिक सबसे बड़ा लुटे रहा है उसकी जाच होनी चाहिए इनकी E.D. की संपत्ती की जाच होनी चाहिए इस पर F.I.R. लोज होना चाहिए पटना में भी तिन लोग मरे थे यह कमपणी के मालिक लोग से बड़ा बैमान बड़ा भरस्ताचारी कोई नहीं है और इसके साथ मिला हुआ रहता है यह सेक्रेटरी और यह दोनों और यह माफिया ठेकिदार नेता लोग इन लोग से पैसा उसुलते हैं और पैसा लेते हैं तो परसेंटेज लिजेगा 60% मंत्री लेंगे परसेंटेज और सेक्रेटरी तो सिंग्रा कमपणी का पूल ने गिरेगा कल भी पूल गिरा है 9 नमर 10 अमर वही बोल रहा है तीसरा बार तीसरा बार और अभी तक वो सेब है तो बचा कौन रहा है मंत्री जी ना